हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ फर्स्ट ईयर स्टूडेंट के लिए engineering drawing का आपका 2019 के एग्जाम में पूछे गए question paper. तो देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज हैं कि क्या पढ़े नहीं पढ़े। बहुत सारे स्टूडेंट कॉल भी करते हैं, मैसेज भी करते हैं, सर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए जो कि पढ़ने से एग्जाम में आ जाए। तो देखिए, पहली बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यदि आप लोग चाहते हैं, आपके पास जैसा कि आप जान रहे हैं कि आपके पास समय जो कम बचा हुआ है, और यदि एग्ज़ाम की बात करें तो तेरह से आपका एग्ज़ाम, यानी करीब दस बारह दिन आपके पास बचा हुआ है समय, और इतना भी समय आपके लिए बहुत काफ़ी है आपके एग्ज़ाम में पास करने के लिए। क्योंकि यदि फर्स्ट ईयर की बात करें तो फर्स्ट ईयर में कुछ ही क्वेश्चंस जो वो हमेशा रिपीट होते हैं। जैसे कि यदि engineering drawing की बात करें तो चार क्वेश्चन मैक्सिमम आपका पूछा जाता है और फिफ्टी मार्क्स का आपका एग्जाम होता है और तीन घंटे आपको टाइमिंग दिया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे फिफ्टी चार क्वेश्चंस जो आता है वो क्या क्या रहता है। पहला क्वेश्चन यदि हम लोग देखें तो पहला क्वेश्चन ज़्यादातर हर एक साल जो आप लोग मान के चलिएगा आपका यही रहता है, यानी फ्री हैंड ड्राइंग। ये मतलब क्या, ये सारा चीज़ आएगा ऐसा नहीं है, लेकिन फ्री हैंड ड्राइंग ही रहता है, ठीक है। फ्री हैंड ड्राइंग का मतलब क्या होता है आपका, आपको फ्री हैंड मतलब मुक्त हस्त रेखा, आपको मतलब फ्री हाथ से जो अपने हाथ से जो यहाँ पे ड्राइंग बनाने के लिए आपको बोला जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, पूछा गया था स्क्राइबर का, यहाँ पे ट्विस्टेड ड्रिल का पूछा गया था, है ना। इस तरह से किसी किसी भी चीज़ का आपको यहाँ पे दे सकता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट जो फ्री हैंड ड्राइंग है वो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, जो कि आप यदि तैयारी उसका कर लेते हैं तो उसी में से आपको फ्री हैंड ड्राइंग जो पूछ दिया जाएगा। जैसे आपका स्क्राइबर हो गया, आपका बॉल पेन हैमर हो गया, फाइल हो गया, ठीक है, आपका फिक्स्ड टाइप जो आता है हैक्सो हो गया, मूवेबल टाइप हैक्सो हो गया, तो ये सारी चीज़, वर्नियर कैलिपर हो गया, माइक्रोमीटर हो गया, तो ये सारे चीज़ ज़्यादातर जो प्लायर हो गया, तो ये सारे चीज़ जो आपको फ्री हैंड ड्राइंग में पूछा जाता है। यदि आप इसमें से कवर कर लेते हैं तो हो जाएगा। और दूसरा क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया था, दूसरा नंबर में आपको यहाँ पे बोल्ट और नट असेंबली का क्वेश्चन था आपका। उसके बाद स्क्वायर थ्रेड बनाने के लिए पूछा गया था दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, 2019 के पेपर में। और तीसरा क्वेश्चन जो है वो तो आपका फिक्स रहता है और ये क्वेश्चन तो हर एक साल आएगा ही आएगा, ठीक है। तो वो क्या आपका, तो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, जिसमें आपको front view, side view, top view, ये तीन व्यू आपको बनाना रहता है आइसोमेट्रिक में, ठीक है। आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में आपको थ्री व्यू आइसोमेट्रिक दिया रहता है, आपको ऑर्थोग्राफिक इसका बनाना रहता है, front view, side view, top view, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट एंगल में पूछ सकता है, थर्ड एंगल में पूछ सकता है। अब देखिए यहाँ पे भी बच्चे, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे क्या यही क्वेश्चन आएगा, तो ऐसा नहीं है, फिगर आपका चेंज हो सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं हर एक साल यही फिगर पूछता है, तो फिगर चेंज हो सकता है, लेकिन बनाने का जो प्रोसेस है वो सेम रहता है आपका front view, side view, top view बनाने के लिए तो सेम प्रोसेस रहता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यदि आप कवर कर लेते हैं तो यदि सबसे इंपॉर्टेंट बात करें, देखिए दो क्वेश्चन आप चलिए कम से कम मान के चलिए कि हमको करना ही करना है। पहला तो ये हो गया प्रोजेक्शन का, जो कि बीस नंबर का आपका आता है, और यदि पासिंग मार्क्स की बात करें तो पचास में से आपको मात्र सत्रह नंबर पास करने के लिए लाना होता है। यानी आप यदि इस, इस क्वेश्चन को भी पूरा सही सही बनाइएगा तो इसमें भी आप पास कर जाइएगा एक ही क्वेश्चन से, ठीक है। फिर भी आप मान के चलते हैं कि पूरा कोई भी स्टूडेंट इसमें बीस में बीस नहीं ला पाएगा, कुछ ना कुछ वो त्रुटि जो है जरूर करेगा। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, पहला क्वेश्चन जो आता आपका आता है फ्री हैंड ड्राइंग का, ठीक है।
फ्री हैंड ड्राइंग का आपका, उसको आपको करना है, ठीक है। और दूसरा आपका और लास्ट जो आपका ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, इसको करना है। यदि आप इस दो क्वेश्चन पे कमांड कर लेते हैं और इसको आप कर देते हैं तो आप आराम से एग्जाम जो है पास कर जाइएगा। engineering drawing में सत्रह नंबर आप आराम से ले आइएगा, क्योंकि यदि टोटल नंबर की बात करें तो ये दो क्वेश्चन जो आपका करीब थर्टी नंबर जो कम से कम मान के चलिए कवर करेगा, thirty to forty thirty five number ये दो क्वेश्चन ही आपका कवर कर लेगा, ठीक है। इसलिए यदि आप फ्री हैंड ड्राइंग पे एक कमांड कर लेते हैं और दूसरा ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में front view, side view, top view बनाने के लिए सीख लेते हैं थर्ड एंगल या फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में, तो आराम से आप engineering drawing पास कर जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 2019 का जो आपका पेपर है, इसका मैंने सॉल्यूशन भी यहाँ पे कर रखा है, देख सकते हैं आप लोग सॉल्यूशन को यहाँ पे आंसर जो है वो भी दिखा दिया मैंने। स्क्राइबर का इस तरह से आपको बनाना रहेगा, ट्विस्टेड ड्रिल जो है उस तरह से आपको यहाँ पे ड्रॉ करना रहेगा, ठीक है, फ्री हैंड में। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फाइल जो आपको वो बनाना रहेगा। उसके बाद ये सारे चीज़ जो पूछे गए थे आपका कैलिफर है आपका यहाँ पे इनसाइड कैलिफर इस तरह से आपको बनाना होगा, ठीक है। तो ये सारे नट एंड बोल्ट असेंबली है जो कि आप बना सकते हैं, ये हो गया आपका। उसके बाद यहाँ पे देखें स्क्वायर थ्रेड पूछा गया था जो कि ये आपका ड्राइंग है इसका। उसके बाद जो तीन नंबर जो कि मैंने बोला आपको फ्रंट साइड टॉप व्यू बनाने के लिए, वो ये है आपका, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस जो पूछे गए थे ये 2019 के पेपर में पूछे गए थे। अब नेक्स्ट क्लास में मैं क्या करूँगा तो 2018 का जो पेपर है वो मैं आपको दिखा दूँगा, ठीक है। एक बार आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं या फिर इसका जो क्वेश्चन है इसको मैं टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो एक बार आप लोग इसका चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये सारे क्वेश्चंस देख सकते हैं आप लोग, आया हुआ है। उसके बाद ये ती, तीसरा नंबर क्वेश्चन है जो आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट तीसरा नंबर का भी लेके रख सकते हैं, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब आंसर का यदि स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हैं, ये आपका आंसर है। उसके बाद दूसरा नंबर का ये आपका आंसर है, ठीक है, फ्री हैंड वाला ये आंसर है, ठीक है। उसके बाद नट वाला जो आपका ये आंसर है, और जो देख सकते हैं आप लोग, और ये प्रोजेक्शन का आपका लास्ट जो क्वेश्चन था front view, side view, top view, उसका आपका ये आंसर है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग इसको कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।